नमस्कार दोस्तों मैं रावल निश्रा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल माई पाटशला में और पाटशला रिल्बे एक जाप में रोज की तरह आज भी आपके लिए करेंट अपेस लेकर आगया हूँ मेरा जो उदेश रहता है, करेंट अपेस का, मेरा इस तरह से रहता है कि कहीं आप बोर ना हूँ करेंट अफेस आपको एक कहानी की तरीके लगे, जैसे आप कोई नूस चैनल देख रहे हों केवल उसे तरीके से लगे आपको बहुत ज़्यादा डेटा देने का भी मेरा कोई मक्सद नहीं रहता कि मैं आपको बहुत सारा डेटा निकाल के देदू उससे होगा गया कि आप देखते हैं कि कई सारी current affairs आपको पढ़ाने वाले मिलेंगे जो बहुत सारा डेटा आपको देदेंगे एक साथ एक current affairs में लेकिन वो कितने दिन तक आपको याद रहेगा ऐसा तो बहुत सारा डेटा आपको बस किताब हो में भी पढ़ा हुआ है तो आप वीडियो क्यों देख रहे हो तो सीधा सटी हम उतना ही पढ़ना चाहिए यतना ही समझना चाहिए जेतना हमारी exam point of view से important हो तो फिलाल चल दे हैं वापस अपने current affairs की तरफ एक question आपकी screen पर लिखा हुआ है कि foreign direct investment के मामले में भारत तो कौन सा इस्थान हासिल हुआ है आज हमारी पहली news भी वहीं से है अभी हाली में अंग टाड ने अंग टाड के बारे में चर्चा हम अगली slide में करेंगी अंग टाड ने एक report जारी की और उसमें बताया कि foreign direct investment हासिल करने की मामले में भारत विस्थ के 9 देश पर पहुँच गया है पिछले साल भारत की रैंकिंग 12 है आगे जाने से पहले थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं कि foreign direct investment होता क्या है foreign direct investment जिसे हिंदी में प्रत्यच विदेशी निवेश कहा जाता है किसी एक देश की कमपनी द्वारा जब आप किसी दूसरे देश में जाकर एक नई कमपनी शुरू करते हैं तो उस तरह के निवेश को green field investment कहा जाता है लेख की portfolio investment के मामले में आप किसी दूसरे देश की company में कुछ share खरीद लेते हैं वहाँ पर आपको उनके अंदर मदान का अधिकार मिल जाता है भारत की बात करें तो कम से कम 10% हिस्सेदारी foreign direct investment के लिए होनी चाहिए जब आपको 10% हिस्सेदारी मिलती है तब ही आपका प्रत्यश विदेशी निवेश माना जाएगा भारत के अंदर दो तरीके से हो सकता है निवेश कर सकते हो आप एक स्वताचालित route है जिसे हम लोग automatic route कहते हैं मोधी सरगाने कई सारे sector ऐसे हैं जो पहले आपकी government route के अंदर होते थे उसको automatic sector में ला दिया है जिसमें से defense भी एक प्रमुक है आपका petroleum भी उसमें से एक प्रमुक है और अगर बात करें तो इसमें 100% FDI है यानि कि 100% तक कोई व्यक्तिन निवेश कर सकता है कोई company निवेश कर सकती है पिछले कुछ समय पहले जब कोरोना वाइरस का हमारे यहां पूरे देश में खाकार मचा हुआ था लॉक्डाउन चल रहा था तो उस समय भारत ने हमने पडोसी देशों को निवेश करने से रोग दिया था लेकिन यह था नहीं कि उन्होंने पूरा निवेश करने से रोग दिया था उन्होंने आटोमेटिक रूट के जरीए निवेश करने से रोग दिया था वो आपका नौवे नमबर पर आया है अब निउस कवर करते हैं सेंटराश के वियापार और विकास सम्मेलन यानि कि अंग टाड़न दा यूएन कॉन्फरेंस ओन ट्रेड एंड डेवलप्मेंट ने रिपोर्ट दी कि 15 जून को विश्व निवेश रिपोर्ट 2020 जारी की है इस रिपोर्ट के अंशार भारत 2019 में 51 अरब डॉलर का प्रत्यच विदेशी निवेश हासिल करने के साथ वर्ष के दोरान दुनिया भर में नौवे इस्थान पर रहा है विकास्चील एशिया छेतर में भारत सबसे ज़्यादा FDI प्राप्त करने वाले सीर्स पाँच देशों में सामिल रहा वर्ष 2018 में भारत को 42 अरब डॉलर का FDI यानि की Foreign Direct Investment प्राप्त हुआ था जबकि 2020 में इसे 56 अरब डॉलर का Foreign Direct Investment यानि की FDI प्राप्त हुआ है 42 डॉलर से और पिछले साल भारत की रैंग 12 भी थी जबकि इस साल भारत की रैंग 9 भी हो गई है रिपोर्ट में बताया गया कि COVID-19 के चलते 2020 में दुनिया भर में FDI में 40 प्रिस्ट तक गिरावट आने का नुमान लगाया गया है जिसने 246 अरब डॉलर का FDI प्राप्त किया पिछले साल उचने 254 अरब डॉलर का FDI प्राप्त किया था दूसरे नमबर पर चाइना है जिसने 141 अरब डॉलर का FDI प्राप्त किया जबकि 138 अरब डॉलर उचने पिछले बार प्राप्त किया था जबकि हॉंग कॉंग चाइना के बाद 104 अरब डॉलर का 35 विदेशी निवेश प्राप्त करने वाला दीश रहा है तो इस तरीके से अगर आप दीखें तो इंडिया का जो है उसने 51 अरब डॉलर का निवेश प्राप्त किया है 2019 के मुकाबले अंगडाट की बात करें तो सहितराज व्यापार और विकास सम्मीलन जिसे United Nation Conference on Trade and Development भी कहा जाता है ये सहितराज संग की एक संस्ता है इसकी इस्थापना 1964 में की गई थी इसकी इस्थापना 30 सेप्टमबर, 30 दिसंबर 1964 में की गई थी इसका मुख्याल है जेनेवा सुटियाल लैंड में है अगली जानकरी की तब चलते हैं US Open के लिए नियार्क के गवर्नर ने मन्जूरी दे दी है जैता कि अब सभी को पता है कि अभी तक सिर्फ एक Grand Slam हो पाया है इस साल वो है Australian Open Australian Open के बाद French Open होना था फिर इसके बाद Wimbledon होना था तो French Open तो रद नहीं किया गया है लेकिन Wimbledon को रद कर दिया गया है उसके बाद आपका US Open का नंबर आता है यानि कि अमेरिकी Open भी इसे कहा जाता है इसका आयोजन 31 अगस से 13 सितंबर 2020 तक 40 सिटिडियम में होगा US Open हर सत्र का चौथा और अंतिम Grand Slam होता है लेकिन 2020 में ये दूसरा Grand Slam होगा इस साल अब तक सिर्फ फरवरी में Australian Open का आयोजन हो पाया है इससे पहले मई में French Open को इस्तागित कर दिया गया था और इसका आयोजन अमेरिकी Open के खत्म होने के एक हफते बाद करने की योजना है जब भी विम्बंडन को इस बार रद कर दिया गया है चार टेनिस Grand Slam होते हैं जिने टेनिस का मेजर कहा जाता है साल के सुरुआत में आपको Australian Open देखने को मिलेगा या मिड या लेट आपको जन्वरी में देखने को मिलता है और इस बार ये Melbourne में खेला गया हरवा Melbourne पर ही खेला जाता है इस बार इसके जो विजेता रही है पुर्सों में वो नोवाग जोकविक रही है जिन्होंने Dominic Thiem को हराया था जबकि महिलाओं में इसकी जो विजेता रही वो Sofya Canon नहीं जिन्होंने Garwin मुर्गजा को हराया था French Open आपको June मई में देखने को मिलता है मई-June के दौरान देखने को मिलता है यह Paris में खेला जाता है और यह Clay Code पर खेले जाने वाला है Clay यानि कि मिट्टी के Code पर खेला जाता है रफेल नडाल इसके पिछले साल के विजेता रहे और ऐसले बार्डी महिलाओं में Wimbledon आपका June जुलाई में होता है इस सालिया रद्द कर दिया गया है और Wimbledon लंडन से संबन्दित है आप ऐसा समझ सकते हैं Australia, France, London यानि United Kingdom और फिर उसके बाद आपका अमेरिका यह Grass Code पर खेला जाता है घास के Code पर खेला जाता है पिछले साल के इसके विजेता नोवाग जोकोविक और सिमोना हालिप रही जबकि आपका US Open पुरसों की बात करें तो अब तक सबसे ज़्यादा Grand Slam जीतने वाले हैं रोजर फेडरर शुडियर लाइन के हैं रोजर फेडरर जिन्होंने 20 Grand Slam जीते हैं उसके बाद रफेल नडाल का नंबर आता है रफेल नडाल स्पेन से बिलोंग करते हैं उन्होंने अभी तक 19 Grand Slam जीते हैं और उसके बाद 9 जोकोविक का नंबर आता है जिन्होंने 17 Grand Slam जीते हैं इसके बाद पीट संपरास का नंबर आता है महिलाओं की बात करें तो महिलाओं में सबसे ज़दा Grand Slam जीतने वाली है सेरेना विलियम अमेरिका की सेरेना विलियम जिन्होंने अब तक 23 Grand Slam जीते हैं अगली जानगरी की तब चलते हैं तो हाल विलाल आप हमें US Open तो देखने को मिलेगा अपने समय से अरुनाचल परदेश में एक मचली की नई प्रजाती खोजी गई है और च्योंकि इसके जो जीन्स थी वो CGO Therax से मिलते हैं इसलिए इसका नाम CGO Therax Siku Serum Minis दखा गया है अरुनाचल परदेश में मचली की एक नई प्रजाती का पता चला है जिसका नाम है CGO Therax Siku Serum Minis इस नई मचली प्रजाती की खोज डॉक्टर केसो कुमार जाने की है वो पासीगाट के जवाला नेरु कॉलेज में प्रोपेशर प्राध्यापक और प्राणी विज्यान के प्रमुख है CGO Therax Siku Serum Minis मचली प्रजाती की खोज पूर्वी सियान जिले के मीबो सरकल में गाकांग के पास की गई है सिकू नदी और सिरुम नदी के संगम पर ये मिलने के कारण इसका नाम में आपको सिकू और सिरुम नदीयों का नाम मिलता है इसका नाम सिकू और सिरुम नदीयों के नाम पर रखा गया है सिकू सिरुम मेनिस तो फिलाल सीजो तेरेक्स सिकू सिरुम मेनिस नाम की मचली के प्रजाती कहां खोजी गई है ये अरुनाचल प्रदेश में खोजी गई है International Union for Conservation of Nature कि Red Listing में उन प्रजातियों को या उन जातियों को रखा जाता है जो विलुप्त होने के ककार पे होती है जिनके उपर संकट मंदरा रहा होता तो ऐसे में आउनाचल प्रदेश में आर्किन एक पौदा होता है उसकी Red Listing सुरू की गई है कि कहां वो उत्पन हो रहा है कहां वो विलुप्त हो रहा है इसके बारे में पूरी जानकारी आउनाचल प्रदेश की सरकार के जो कर्मचारी है वो IUCN की मदब करेंगे पहला राज है जो IUCN की Red Listing करवा रहा है इसके अलावा तीन नए मेड़कों की प्रजाती खोजी गई थी आउनाचल प्रदेश में उनका नाम रखा गया था लिउराना हिमालियना लिउराना इंडिका और लिउराना मिनुटा ये मेड़क की प्रजाती थे बहुत छोटे-छोटे मेड़क थे बी एलारो ने बनाया था ये ब्रिग और ये जो बुल है ये सुवन सिरी निदी पर बना है एक नए स्नाइपर वाइपर यानि के साप की खोच की गई न्यू पिट वाइपर डिस्कवर्ड इन अरुणाचल प्रदीष उसका नाम हैरी पोर्टर में एक करेक्टर है जो साप से मिलता जलता है तो सालजार पिट वाइपर आफ्टर सालजार स्लेथरिंग के नाम पर उनको नाम सालजार पिट वाइपर रखा गया अरुणाचल प्रदेश की राध्धानी इटानगर है, सीम पेमा खांडू है, गवर्नर वीडी मिश्रा है, इस्टीट एनिमल गायल है गायल को आप गायली बोलेंगे, मुझे नहीं लगता गया और कुछ बोलेंगे ये बड़ा सा जानवर होता है, जिसों गौर भी कह सकते हो इस्टेट बर्ड है, ग्रेट हॉर्न बिल, लोग सबा में केवल दो सीटे हैं और राजसवा में केवल एक सीट आपको और नाचल पते से देखने को मिलेगी हिंदी बासी शात्र आप यहां से देख सकते हैं अगली जानकारी है, बहुत बढ़िया जानकारी है कि भारत को एक बार फिर से UN Security Council का आइस्थाई सदस्य चुन लिया गया है फाइदा क्या होगा? फाइदा वही होगा कि जब आप किसी संथा को रेप्रेजेंट कर रहे होते हैं लोग आपके सपोर्ट में होते हैं, जैदे हमारी बात कोई नहीं सुनता लेकिन अगर कोई राजनीता आजाए, कोई विधायक आजाए, तो उसकी बात सुनी जाएगी इग्जैक्ली वही है United Nations Security Council विश्ट की सबसे ताकतवर संस्था है सुरच्छा के मामले में अगर कहीं किसी देश में दो देशों के बीज में इस स्थितिया विगरती है तो United Nations Security Council ही वो संस्था होती है जो ये डिसाइड करते कि वहाँ पर सेना भेजी दानी है कि नहीं भेजी दानी है सांती इस्थापना के लिए इसके सैनिक जाते है जिने सांती दूद कहा जाता है तो भारत अगर UNSE का सदस्य हो गया है तो इसका मतलब ये है भारत का चुनाओ Asia Pacific शेतर से किया गया है यानि Asia Pacific शेतर से किया गया है Asia Pacific शेतर में आने वाले तिरपन देश ने भारत का समर्थन किया जिसमें चीन और पाकितान भी सामिल है उन्होंने यहाँ पर सद्रस्थिता का समर्थन किया था पिछले साल अब इस वज़े से भारत को यहाँ पर उसकी सद्रस्थिता एक वज़े यह भी थी कि कोई और था भी नहीं निर्विरोज चुना गया है क्योंकि और कोई केंडिडेट यहाँ भी इसे परसांट शेट से गया नहीं लेकिन इससा सीधर तो फाइदा यह होगा कि भारत इस तरीके के प्रयाद जब भी कुछ बात रखेगा कम से कम वो कम से कम युनाइटे नेशन में सुनी जाएगी हाल फिलाल दो साल तक जो कारेकाल है लेकिन एक ड्रॉबैग भी है भारत ऐसे में चीन के खिलाभ कोई प्रस्ताओ यूएट में नहीं ला सकता क्योंकि भारत और चीन इस समय एक ही संस्था के सदस्य हो गया है यह एक छोटा सा ड्रॉबैग है कि भारत अगर चीन के खिलाब कोई भी प्रस्ताव लाने की बात करता है United Nation में तो वो उसे नहीं ला सकता क्योंकि वो दोनों एक ही संस्था के सदश्य है तो United Nation Security Council भारत को 17 जून 2020 को आठमी बार से नहीं तो राज सुरच्छा परिशत का आइस्थाई सदश्य सदश्य है यह भारत साल 2020-21 के लिए इस सर्वस संस्था का आइस्थाई सदश्य है बन गया है 193 सदश्य महासभा में 184 वोट हासिल किया है दो साल के कारेकाल हे तो भारत को 17 सुरच्छा परिशत का आइस्थाई सदश्य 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 बहाद चुका है और आठमी बार भारत का सुरच्छा परिशद में पहुंचना काफी ज़्यादा महात्पूर है महासभा प्रतेक दो साल के लिए दो वर्स के कारेकाले के लिए कुल दस में से पांच इस्थाई सदस्यों को चुनाओ करती है परिशद में चुने जाने के लिए उमीदवार देशों के सदस्यों को दो तिया ही बहुमत की आवश्यक्ता होती है United Nations Security Council की बात करने तो इसमें कुल 15 सदस्यों होती है जिसमें से 5 इस्थाई सदस्यों है जिनके पास बीटो पावर होती है और वो 5 इस्थाई सदस्यों आपके हैं US यानि सहुतराज अमेरिका, UK यानि कि इंग्लैंड, फ्रांस, रसिया और चाइना जिनके पास बीटो पावर होती है जब की 10 सदस्यों से आइस्थाई होते हैं और 10 में से 5 हर साल 2 वर्ष के कारेकाल के लिए चुने जाते हैं United Nations Security Council में अगर दिखा जाए तो भारत का ये 8. कारेकाल होगा 193 देशों में उसे 184 वोट हांसिल हुए थे और अब भारत Security Council में एक मजबूत पकड़ रखेगा सहिंतराज सुरच्छा परिशत की बात करें तो सहिंतराज सुरच्छा परिशत सहिंतराज के 6 प्रेमुक अंगों में से 1 है जिसका उत्तरदाई तो है कि अंतराश्टी सांती और सुरच्छा बनाए रखना परिशत को अनिवार निड़ेओं को गोसित करने का अधिकार भी है ऐसे किसी निड़ेओं को सहिंतराज सुरच्छा परिशत का परिशत का प्रस्ताव कहा जाता है मुख्याल है नियुवियार्क में है इस्थापना 24 अक्टूबर 1905 यानि जब सहितराज की इस्थापना हुई तभी इसकी इस्थापना भी होई सहितराज के वरतमान समय में जो सचिव है वो है अन्टोनियों को त्रेस अगली जानकारी तब चलते हैं ये नाबाड से जूड़ी हुई है नाबाड के बारे में मैंने आपको पिछले वही ने एक एपॉइंटमेंट के बारे में बताया था उसके बारे में जनू चर्चा करेंगे लेकिन अभी हाल भिला नियूज नाबाड जनी National Bank for Agriculture and Rural Development की एक निवेश साखा है जिसका नाब है नाब Ventures इसकी थपना भी की गई है और अब ये कंपनियों में निवेश करेगी खासकर उन कंपनियों में जो Greenfield की कंपनिया है Greenfield की कंपनिया उन्हें कहते हैं जो क्रसी आधारे दुद्धों को पर काम करती है तो Gramir Fintech Startup जै किसान नाम का एक Fintech Startup है उसमें अपना पहला निवेश किया है नाब Ventures को मई 2019 में 500 करोन से अधिक प्रतावित कॉप्स के साथ लाँच किया गया था मुंबई इस्थित इस Startup में 30 करोन की funding round के हिस्से के रूप में इसमें निवेश किया गया है और जै किसान जो है ये किसानों के लिए हितकारी कारें से जुड़ी हुई के कंपनी है राश्टी करसी और Gramir Vikas Bank की बात करें तो जो इसका मैं News की बात कर रहा था अभी हाली में गोविंद राजूलू चिंटाला जी को यहाँ पर इसका प्रेसिडेंट बनाए गया है ये appointment अभी हुई है राश्टी करसी और Gramir Vikas Bank मुंबई इसका मुख्याले है इसके इस्थापना 12 जुलाई 1982 को की गई थी अगली जन करी है जो तस्वीर आप देख पा रहे है ये भी सहिंट राश्ट से ही जुड़ी हुई है सहिंट राश्ट महासभा का 75 वाए अध्यच के रूप में तुर्की के राज नईक बोलकान बोजकिर को निर्विरोज चुना गया है उन्होंने तिजानी मोहमद बंदे जो की नाईजीरिया से बिलोंग करते हैं उनका इस्थान लिया है बोजकिर की उमेद्वारी पच्छिमी यूरोप और अन्य राज्यों के बीच से समरतन प्राप्ती वा एक वर्ष की अवदी के लिए ये पद समालेंगे बोलकान बोजकिर को उनके पच्छ में 188 वोट मिले क्योंकि 11 राष्टों ने मद्दान नहीं किया मद्दान माध्यम से किया गया था बोलकान बोजकिर जनरल असमली के मुखिया बनने वाले पहले तुरकी नागरिक है यानि कि पहली बार तुरकी से किसी को यहाँ पर सहितराश्च महासवा का हेड बनाए गया तिजानी मुहमद बंदे अभी आपके चौतरवे अधिवेशन के हेड थे जो एक साल का कारिकालूंगा पूरा हो गया अब उनकी जिगे आए हैं वर्कान बोजकिर तुरकी से अगली जनकरी तब चलते हैं खेल मंत्राले ने अपना एक फ्लैक्सिप कारिकरम सुरू किया है खेलो इंडिया योजना इसके लिए उन्होंने सेंटर बनाने की बात की है सेंटर वो जहां पर खेल सीखे जा सके खेलों के बारे में साच्छर्टा बढ़ाई जा सके खेलों के बारे में नौलेज बढ़ाई जा सके तो खेले इंडिया स्टेश सेंटर्स आप एक्सिलेंट की इस्थापना करना जा रहा है पूरे देश में एक मजबूत खेल पालिसिती की तंत्र को बनाने के प्रयासों के तहट प्रतीग राज में केंसासी प्रदेश एक किसके कुछ इन्नीत करेगा किसके की इस्थापना के पहले चरण में खेल मंद्रा लेन ने भारत के आठ राज्यों में इन राज्यों में सरकारी स्वामित वाले ऐसे खेल सुवधा के अंद्रों की पहचान की गई है जिनने खेलो इंडिया स्टेट सेंटर्स ऑफ एक्सिलेंस की रूप में अपग्रेड किया जाएगा और वहाँ पर जो नेने खिलाडी हैं उनको प्रोसाइट किया जागा कि वो आएं खेलें और सीखें खेलो इंडिया की बात किरें तो खेले इंडिया यूथ गेम का तीसरा संस्करण इस बार असम गोहाटी में हमें देखने को मिला था जिसमें महराश्ट पहले स्थान पर रहा था जबकि खेलो इंडिया यूथ गेम का पहला संस्करण ये उरिशा में आउजित किया गया था भूबनिश्षन में और इसमें पंजाब यूथ जो है वो टॉप पर रही थे यानि भी आई जे वाई ये बनाया गया था तो आई दिंग क्लियर हो गया होगा कि स्टेश सेंटर ओफ एक्सिलेंस की स्थापना कौन करने जा रहा है खेल मंत्रा ले वर्तमान समय में खेल मंत्री कौन है किरन भी जीजू अगली जनगरी भी खेल से है अजरवैजान के ग्रैंड मास्टर सकरियार मामे दिरोग ने वर्ड इस्टार सारजाँ ऑनलाइन इंटरनेशनल सतरंज चैंपियंसिप जीत ली है उन्होंने दस राउंड में 7.5 अंक स्कोर करके प्रतिस्टिट किताब और 3.000 डालर की पुरसकार अधासी जीती है बारती ग्रैंड मास्टर पेंताला हरी कृष्मे दस राउंड में 6.5 अंक लेकर चैंपियंसिप में दूसरे इस्थान पर रहे अगली जानकरी है खादी एवं ग्रामो द्योग आयोग द्वारा माराश के पालगर जिले में नीरा एवं तारगुर का उत्पादन करनी के लिए अनूठी परियोजना शुरू की गई है नीरा हमारे यहां उत्तरवदिस में तारी बोला जाता है सेहत के लिए अच्छी होती है लेकिन ये नसीली होती है नसा बगएरा आ जाता है के बी आईसी द्वारा आरम की गई परियोजना का उदेश ये है कि तारी को सौफ ड्रिंक के रूप में विक्सित किया जाए या नीरा को सौफ ड्रिंक के रूप में बढ़ावा दिया जाए और इससे एक उद्योग बना दिया जाए इसे एक पर्टिकुलर अजीवगा का जरिया बनाया जाए क्योंकि महाराश में काफी जाता तार के पेड़ आपको देखने को मिलेंगे महाराश में 50 लाग से अधिक तार के पेड़ है परियोजना के अंतरगत KBIC ने नीरा निकालने और तार गुड़ बनाने के लिए 200 इत्थानी कारीगरों को तूल किट पितरित की है इस तूल किट में फूड ग्रेड स्टेनलेस टील कड़ाई पर, फॉर्टेट, मॉल्ड, कैंटीन, बर्नस और चाकू, रसी और नीरा निकालने के लिए कुड़ारी जैसे अन्यूपकरण भी सामिल हुए नीरा को सूर्योद्य से पहले तार के पेड़ से निकाला जाता है तो महराज सरकार किसको सुरू कर रही है नीरा और तालगुर के उपताने, उत्पादन के लिए एक यूनिट सुरू कर रही है और उसमें उन्होंने, जो ऑपरेटर्स लगते हैं, वो थोड़ा साथ इसको दिए अगली जानकरिया, एशिया पैरलंटिक समिती ने बहरीन में आयोजित होने वाले एशिया यूवा पैरागेम्स के चोते संसक्रण को दिसंबर 2021 में आयोजित करने की गोशना की है इन खिलो में 20 साल से कम उम्र के लगबग 800 एथलीटों के 9 खिलो में हिस्सा लेने की उमीद जताई गई है इसकारिकरम का आयोजिन बहरीन की राष्ट्री पैरालिंटिक समिती के सयोग से किया जाएगा बहरीन के बारे मेंुपी अभी हाल फिलाल एक नियूज रही थी कि पियूस् शिर्वास्तो जो वर्तमान समय में बहरीन में राज़दूद नियूट ठीके गया है जबकि दीपक मितल को कतर में राज़दूद नियूग किया गया है ये दोनों न्यूज एक ही दिन आई थी बहरीन में जो राजदूथ हैं वो कौन है? पियोश शिर्वासतों अगली जनगरी है सस्टेनेबल गैस्ट्रोनॉमी डे 18 जून को हर सल 18 जून को विशिस्तर पर सस्टेनेबल गैस्ट्रोनॉमी डे मनाय जाता है या दिन गैस्ट्रोनॉमी के प्रकृती से संबंदित सांस्कतिक अभिवेक्ति सहीट दुनिया की सांस्कतिक विवित्ता के रूप में सुईकार करने के लिए मनाय जाता है गैस्ट्रोनॉमी का संबंद इसे कभी-कभी आप पाक कला यानि की पकाने की कला अथवा भोजन बनाने की कला भी कहा जाता है या एक विशिष्ट शेतर से जुड़ी खाना पकाने की विदी भी हो सकती है दूसरे सब्दों में कहें तो गैस्ट्रोनॉमी अक्सर इस्थानी बोजन और असोई संबंदी विवस्था को संदर्वित करता है कि क्या जैसे आपके आप पंजाब में अलग तरीके से खाना बनाया जाता है हमारे अलग तरीके से खाना बनाया जाता हुआ तो अलग अलग जगों पर अलग अलग बनाया जाता है या तीन दिनों तक चलने वाला एक अनूठा तेवार है जिसमें मांसून के सुरुवात और भू-देवी यानि धर्ती माता की विसेज पूजा की जाती है ऐसा माना जाता है कि इस दौरान धर्ती माता यानि भू-देवी मासिक धर्म से गुजरती है और इसमें चौथा दिन धर्ती के इश्नान का दिन होता है राजा परवा उस्सों मनाने के दोरान उरीशा के लोग धर्ती माता के मासिक धर्म के दिनों के प्रती सम्मान प्रतीक के रूप में तीन दिनों तक खुदाई, बुवाई, जुताई जैसे सभी कारे रोग देते हैं ये तीन दिन इस पेकार है राजा संक्रांती, असार मास के पहले दिन को संक्रांती से पहले दिन यानि पिल्ली राजा संक्रांती के दिन और उसके बाद के दिन को भोजदा यानि की बसी राजा के नाम से जाना जाता है तो इस तरीके से ये तीन दिन मनाया जाता है तेवार पहला वाला राजा संक्रांती होता है दूसरा दिन वारा पिल्ली राजा और संक्रांधी के दिन और उसके बाद के दिन का जो बोला जाता है उसे बसी राजा बोला जाता है तो इसे राजा पर उडिशा में मनाए जाता है अब बारी है आज के हमारे वन लाइनर की नाबाड की निवेश साखा नाब वेंचर ने अपना पहला निवेश किस ग्रामीर कंपनी में किया है तो वो है जैकिशार सेवित राज के व्यापारेवं विकास सम्मेलन की विश्व निवेश रिपोर्ट के अंसार भारत एक क्यावन अरब डॉलर का 35 विदेशी निवेश हासिल करने के साथ वर्ष में कौन से नंबर पे रहा है इस वर्ष वो नौमे थान पर रहा है हाली मैं अरुनाचल परदेश में खोजी की मचली की नई पजाती का नाम क्या है सिजो थोरस सिकू सिरूम मेनिस भारत कितनी कौन सी बार सहित्राथ सुरश्या परिशत का 23-10 सुना गया है आठमी बार ACI UA परागेम से चौते संसकर कहा है उजित होंगे बहरीन में सहित्राथ महासभा के 75 में राषपती के रूप में किने चुना गया है या प्रेसिडेंट के रूप में यानि अध्यच के रूप में चुना गया है यहाँ पर राश्पती नहीं अध्यच होना चाहिए बोलकान बोजकेर किसके की स्थापना के पहले चरण में खेल मंत्रा लेने भारत एक कितने राज्यों में सरकारी सौमित वाले ऐसे खेल सुधा केंद्रों की पहचान की है तो आठ राज्यों में वर्ड स्टार्ट सारजा ऑनलाइन इंटरनेशन सतन चैंपियन से में भारती ग्रैंड मास्टर पेंदला हरी कृष्णा कौन से इस्थान पर रहे हैं दूसरे इस्थान पर रहे हैं खादी एवं ग्रामोद्योग आयो दौरक किस राजी में नीडा और तालगुड का उत्पादन करने के लिए एक अनूठी परियुजना शुरू की गई है तो महराष्ट में इस साल विश इस्थर पर सस्टेनिवल ग्रैस्ट्रोनॉमी डेक कम मनाय जाता है 18 जून को खादी में राजा पर किस राजी में बनाये गया उड़ी शा में तीन दिन देँ चलने वाला हुसो हाली में अठी हल परते से सिकूरूम मेंस नावार की निवेश शाका नाव वेंजर ने अपना पहला निवेश किस ग्रामीर फिंटेक में स्टार्ट किया है तो उसका नाम है जैकिशान सहितराष के व्यापारेवं विकास सम्मिलन में विस्व निवेश रिपोर्ट 2020 में भारत 2019 में 51 अरब डालों का प्रताष निवेश रादिल करने बाद दुनिया में कौन से नंबर पे रहा है तो नौवे नंबर पर रहा है भारत कितनी बार सहितराष सुरच्छा परषद का आज़ थाई सुद्र से चुना गया है तो आठमी बार सहितराष का आज़ थाई सुद्र से चुना गया है A.C.I.U.A. पैरागेम्स के चौते संसकर्ण को आज़ित कहां किया जाएगा बहरीन में इसे आजित किया जागा दिसंबर 2021 सेंच दरान महासवा के पिशत्तर में राश्पती की रूप में प्रेसिडेंट की रूप में यानि अध्यच की रूप में किसे चुना गया है वर्डिस्टार सारजा ओनलाइन इंटरनेशन सतन चैंपियाथे में भाड़ी ग्राइड मास्टर पेंतला हरिक क्रिश्ण के उन से नमबर पे रहे हैं वो दूसरे नमबर पर रहे है खादियो, ग्रामो, द्योग, आयोग द्वारा किस राज में नीरा और तालगुर का उत्पादन करने के लिए एक अनूठी परियोजना सुरू की गई है तो ये परियोजना आपकी महराज से सुरू की गई है हर साल 20 सिस्तर पर सस्टेनेबल गैस्टोनेमी डे कब मनाया जाता है हर साल ये अपका 18 जून को मनाया जाता है हाली में राजा पर्व किस राज़े में मनाया गया तो रजपर्व या राज़ा पर्व